हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल aim railway में। आज जो है हम साइंस एंड टेक डिफेंस से रिलेटेड जो current affairs है, most important current affair for JANUARY 2021, वो सारे क्लियर आउट करेंगे। ठीक है, आज पूरा डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और मेरे Telegram जो ग्रुप है वो भी ज्वाइन कर लेना। नेक्स्ट थिंग, अगर आपने अभी तक पीडीएफ नहीं खरीदा है, ठीक है, जो पुणे मेट्रो के बच्चे हैं, SSC JE, SSC CHSL and so जितने भी स्टाफ सिलेक्शन के एग्जाम्स हैं, उन सबको मैं बताना चाहूँगी कि प्लीज़ ये पीडीएफ बाय कर लेना, जिसमें देखो इसका प्राइस जो है वो टू थर्टी नाइन रुपीज़ है, जिसमें history, geography, Indian polity, economics and general knowledge है। ठीक है, और जो व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक वाला पार्ट पढ़ना चाहता है या उससे सिर्फ स्टैटिक वाला पार्ट चाहिए तो उनके लिए है history, geography, Indian econo Indian economics and Indian polity. अब स्टैटिक वाला पार्ट इसीलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि बच्चों को पता ही नहीं होता क्या पढ़ना है। अब हिस्ट्री में हिस्ट्री तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री तो इतना इंपॉर्टेंट होता है, बट कौन सी चीज़ पढ़नी है, कौन सी चीज़ छोड़ देनी है, ये बच्चों को समझ में नहीं आता है। तो उसी हिसाब से हमने जो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत मतलब दस साल के पेपर एनालिसिस करने के बाद मैंने जो है हिस्ट्री लिखी है, इसलिए पूरी हिस्ट्री सब कुछ मैं जो है आपको लिख कर नहीं दे सकती थी क्योंकि it's a kind of impossible और आप लोग पढ़ भी नहीं पाते थे, उतना डेटा एक्सेस नहीं होता था, उतना डेटा क्या कहते हैं उसे प्रोसेस नहीं होता था, सॉरी प्रोसेस नहीं हो सकता था आपके दिमाग में, और ज़रूरत भी नहीं है, जितना आपको एग्जाम में पूछा जाएगा उतना ही दिया है। काइंड ऑफ आप कह सकते हो स्पून फीडिंग कर रही हूँ बच्चों के लिए, क्योंकि देखो टेक्निकल जो लोग होते हैं उनको नॉन टेक का पोर्शन नहीं आता, जो नॉन टेक जो लोग होते हैं उनको टेक का पोर्शन नहीं आता है, तो सबको एक टीचर ही अच्छे से पीडीएफ प्रोवाइड कर सकता है, नोट्स प्रोवाइड कर सकता है, इसीलिए मैंने प्रोवाइड किया है आपको। आप जब इसको खरीदोगे तो प्लीज़ इसे अच्छे से पढ़ना। सबसे पहले आप लोग हिस्ट्री ज्योग्राफी कंप्लीट कर देना, स्टैटिक वाला पार्ट, तो आपको मज़ा आएगा, अच्छा लगेगा। जब आप हिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको लगेगा अच्छा इस तरह से हुआ था, ये सब चीज़ें हुई थी, इसीलिए एटीन फिफ्टी सेवन का वगैरह सब कुछ समझ में आ जाएगा। ओके, अभी मैं हिस्ट्री नहीं चालू करूँगी यहाँ पे। Next thing general knowledge. General knowledge में मिसलेनियस टॉपिक, तो इसका हमने एक सैंपल आपको मेरे Telegram ग्रुप पे प्रोवाइड कर रखा है, आप पहले देख लेना, आपको अच्छा लगे तो जनरल नॉलेज वाला ले लेना वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में। ठीक है, बहुत हो गया अभी एडवर्टाइजमेंट, चलो स्टार्ट करते हैं न्यूज़। तो देखो, स्पेसएक्स ने लॉन्च किया है एक राइड शेयर प्रोग्राम, तो इसमें इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया है, इन्होंने 143 सैटेलाइट लॉन्च किए। कितने? 143 इकट्ठा 143 सैटेलाइट लॉन्च किए हैं। इसरो ने अभी तक कितने इकट्ठा किए हैं? 104 इकट्ठा जो है लॉन्च किए हैं सैटेलाइट। तो 100% ये क्वेश्चन बनेगा कि हाल फिलहाल कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 143 इकट्ठा सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, वो है स्पेसएक्स। अदरवाइज ये पूछ सकता है कि स्पेसएक्स ने हाल फिलहाल कितनी इकट्ठा ऐसे सैटेलाइट लॉन्च किए और रिकॉर्ड बनाया है।
या उस प्रोग्राम का नाम क्या है, तो राइड शेयर प्रोग्राम एंड 143। और अगर पूछा कि इसरो ने अभी तक कितने लॉन्च किए हैं और वो भी रिकॉर्ड है, तो वो वो है 104। ओके, नेक्स्ट है केरला से न्यूज है। ये केरला में एक चींटी की न्यू स्पीसीज पाई गई है और उस स्पीसीज का नाम जो है प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पर रखा जा रहा है। एक्चुअली हुआ क्या है, दो अलग-अलग जगह पर न्यू स्पीसीज मिली है एंट की। एक मिली है तमिलनाडु में, एक मिली है केरला में। जो तमिलनाडु मिली है उसका अभी तक नाम नहीं दिया गया है, लेकिन केरला में जो मिली है उसको नाम दिया गया है अमिताभ जोशी जी का। तो आपको क्वेश्चन कुछ इस तरह से बनेगा कि हाल फिलहाल में एक चींटी की नई जो स्पीसीज मतलब डिस्कवर की गई है उसको किस प्रोफेसर के नाम पे या किसके नाम से नवाजा गया, तो याद रखना प्रोफेसर अमिताभ जोशी जी। अदरवाइज एक क्वेश्चन बन सकता है कि हाल फिलहाल कौन सी ऐसी स्टेट है जहां पर न्यू एंट स्पीसीज मिली है, तो आपको ऑप्शन में तमिलनाडु केरला इकट्ठा नहीं मिलेगा क्योंकि हाल फिलहाल वही दो जगह हुआ है, तो आपको कोई भी एक स्टेट मिल जाएगा तो आप लोग टिक कर लेना। ओके, नेक्स्ट टेस्ला जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उन्होंने अपना बेस बनाया है इंडिया में और उनका पहला uh, एक मैन्युफैक्चरिंग हब बोल सकते हो आप लोग and research and development hub. तो वो कहाँ बना है, 100% इस साल का क्वेश्चन है, याद रखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ये बना है बेंगलुरु में। कभी भी याद रखना बेंगलुरु और न्यू दिल्ली से रिलेटेड कुछ भी न्यूज़ होती है आपको वो याद करनी ही है, क्योंकि ये दो हॉटस्पॉट होते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल जितने भी कंपनीज होते हैं ये दो ही जगह वो लोग अपना कुछ भी मतलब लाइक मैन्युफैक्चरिंग हब हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हब हो या कुछ भी, या शायद उनका ट्रेनिंग सेंटर बनाना हो, सब कुछ वहाँ पर ही वो लोग फोकस करते हैं, ठीक है, हॉटस्पॉट है वो। तो इसको आपको अच्छे से याद करना है। तो क्वेश्चन क्या बनेगा कि टेस्ला का जो न्यू लॉन्च हुआ है मैन्युफैक्चरिंग हब वगैरह, रिसर्च डेवलपमेंट हब, वो कहाँ हुआ है, तो वो बेंगलुरु में हुआ है। ओके बच्चों, नेक्स्ट है डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन कौन है, हमारे हेल्थ मिनिस्टर। तो इन्होंने हाल फिलहाल CEPI centralise network lab launch किया है, एक्चुअली इनॉग्रेट किया है, वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर ही इनॉग्रेट किया है। अब CEPI क्या चीज़ है, ये है, उसका फुल फॉर्म है coalition for epidemic preparedness innovations. तो जो एपिडेमिक के लिए जितना भी प्रिपरेशन करना है तो इसका एक इंस्टीट्यूट काइंड ऑफ बनाया गया है, एक सेंट्रलाइज लैब बनाई गई है, एक नेटवर्क लैब बनाई गई है, department of biotechnology translation health science and technology institute Faridabad New Delhi में। तो इससे दो क्वेश्चन बनते हैं कि अभी हाल फिलहाल जो सेंट्रलाइज नेटवर्क लैब बन रही है या बन रही मतलब बनाई गई है, इनॉग्रेट की गई है, वो किसने किया है, तो डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने। कहाँ पर, तो फरीदाबाद न्यू दिल्ली। और ये हो सकता है कि आपको पूछ लिया जाए ये जो department of biotechnology translation health science and technology institute है वो कहाँ पर है, तो वो फरीदाबाद न्यू दिल्ली में है। तो आपको ये सब कुछ याद करना होगा बच्चों।
Next one, India launch the fortieth scientific expedition to Antarctica on 4 JANUARY 2021। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, फोर्टियथ साइंटिफिक एक्सपीडिशन है ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, जब भी मैं, जब मतलब मैंने ये न्यूज़ पढ़ी थी द हिंदू में, तो जैसे ही मैंने ये न्यूज़ पढ़ी मुझे दिमाग में एक ही क्वेश्चन आया कि अंटार्कटिका में हमारे कितने लैब्स है, ठीक है, हमारे जो इंडिया के कितने लैब है और अभी तक कितने लैब बन चुके हैं, मतलब सबसे पहली लैब कौन सी थी, ठीक है। अब मैंने ऐसे सोचा तो 101% एग्जामिनर भी यही सोचेगा, क्योंकि कोई पूछता नहीं कि कितने नंबर का एक्सपीडिशन और समथिंग लाइक that, क्योंकि इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी थिंग है ही नहीं है। एक्सपीडिशन का मतलब होता है इसमें विंटर सेशन समर सेशन ऐसे होता है, तो शिफ्ट चेंज होना। तो जो हमारे साइंटिस्ट जाते हैं वहाँ पर विंटर सेशन में, वो लोग वापस आ जाते हैं और नए साइंटिस्ट वहाँ पर फिर से भेजे जाते हैं। तो काइंड ऑफ शिफ्ट जो चेंज होती रहती है उस तरह का आप वो इसको समझ सकते हो, शिफ्ट चेंज। तो नए साइंटिस्ट लोगों को लाना की जाना ऐसे काम होता है यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहले याद रखो इस, इस क्वेश्चन से जो इंटरलिंक होगा क्वेश्चन सिर्फ, सिर्फ एक क्वेश्चन है कि हमारे कितने रिसर्च सेंटर हैं अंटार्कटिका में। तो हमारे अभी तक 3 रिसर्च सेंटर बन चुके हैं। सबसे पहले वाला था दक्षिण गंगोत्री, ठीक है, याद रखना 3 रिसर्च सेंटर बन चुके हैं। सबसे पहले वाला था दक्षिण गंगोत्री जो एक साल में ही डूब गया। नेक्स्ट बना मैत्री, क्या बना? मैत्री, याद रखो ये, ठीक है, मैत्री। और थर्ड वन इज भारती। तो मैत्री मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैत्री से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, तो याद रखना आपको 3। पहला कौन सा? दक्षिण गंगोत्री, तीसरा मैत्री और सॉरी दूसरा मैत्री और तीसरा भारती। नेक्स्ट वन, अब अंटार्कटिका का देख लिया तो आर्कटिक का भी पूछ सकता है। तो आर्कटिक में हमारे 2 रिसर्च सेंटर है। सबसे पहला बना था हिमाद्री, क्या बना था? हिमाद्री, वो भी कोलैप्स हो चुका। बाद में बना अभी जो हाल फिलहाल का है, अभी ऑपरेशनल है, वो है इंड आर्क। क्या है? इंड आर्क। आपको ये याद करना है बच्चों, पूछता है ये क्वेश्चन, ठीक है। किस, किसी भी you know question को जब आप करंट अफेयर पढ़ते हो तो उससे इंटरलिंक ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए बच्चे बोलते हैं कि हम तो पढ़ के ये गए थे, पूछा तो ये जा रहा है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको उतना नॉलेज नहीं होता है, आप लोग सब कुछ नहीं पढ़ के जा सकते, एक टीचर की ज़रूरत होती है सबको, ठीक है। जब आप 1-2 साल के लिए प्रिपरेशन करोगे, अच्छे से प्रिपरेशन करोगे और कोई एक आधी दूसरी एग्जाम क्लियर आउट कर लोगे और जब ज्वाइनिंग वगैरह सब कुछ हो जाएगा, तब आपको समझ में आता है अच्छा इस तरह का पैटर्न है ये, ठीक है। इसीलिए एक्सपीरियंस पर्सन को बहुत ज़्यादा you know kind of initiative, sorry not initiative, incentive दिया जाता है, पैसा बहुत ज़्यादा मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस, उनको पता होता है कि क्या आगे जो भी अगला वाला बंदा होगा वो क्या चाल चल सकता है, ठीक है। इसीलिए कभी भी अच्छे टीचर को फॉलो करना चाहिए आपने। और करंट अफेयर के लिए मोस्टली मैं आपको कहूँगी, जब भी आप कोई न्यूज़ पढ़ते हो, ठीक है, कोई भी अच्छा न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करो, जब भी कोई न्यूज़ पढ़ते हो उससे इंटरलिंक बातें अपने दिमाग में ही अ, सोचना शुरू करो कि अभी ये क्वेश्चन है, ओके फोर्टियथ साइंटिफिक एक्सपीडिशन, इसमें क्या कौन सी बड़ी बात है, लेकिन इससे कुछ रिलेटेड पूछ सकता है क्या? ऑफकोर्स पूछ सकता है, ठीक है।
इस तरह से। नेक्स्ट वन है डीआरडीओ ने कंडक्ट की है एक launch, maiden launch Akash NG missile from integrated test range of the coast Orissa. तो इससे क्या क्वेश्चन बनेगा कि तो आकाश एनजी, एनजी क्या है, ये न्यू जनरेशन मिसाइल है और न्यू जनरेशन मिसाइल है। तो इसमें क्वेश्चन इस तरह से कि ये मिसाइल क्या सरफेस टू सरफेस है, सरफेस टू एयर है, या सरफेस टू सरफेस या, या फिर air to surface, something like that. तो आपको याद रखना है जो आकाश एनजी है न्यू मिसाइल, ये है सरफेस टू एयर, ठीक है। आकाश से समझ में आ रहा है ना, आकाश में उड़ रही है, तो सरफेस टू एयर मिसाइल है। नेक्स्ट थिंग कि डीआरडीओ का एस्टैब्लिशमेंट ईयर क्या है, बहुत बार पूछता है, पता नहीं क्यों पूछता है पर पूछता है। 1958 जो है वो डीआरडीओ का एस्टैब्लिशमेंट ईयर है। मोस्टली मोस्ट इंपॉर्टेंट। और एक पूछता है कि इसका चीफ कौन है। हर साल जब भी अगर न्यू अपॉइंटमेंट होती है डीआरडीओ के चीफ की तो वो क्वेश्चन बन ही जाता है। तो अभी अभी हाल फिलहाल 2-3 साल पहले ही जी सतीश रेड्डी जी बने हैं, तो उनका नाम आपको पूछा जा सकता है, जी सतीश रेड्डी। क्या है, जी सतीश रेड्डी, याद रखना वो। Indo French air exercise exercise desert night 21 जो हुई है हाल फिलहाल जोधपुर में हुई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंडिया की और फ्रेंच की एयरफोर्स की जो है ये एक्सरसाइज हुई है। अब ये क्वेश्चन पढ़ते ही आपको दो जो बातें याद रखनी है। सबसे पहले कि जो डेजर्ट नाइट 21 एक्सरसाइज है वो किन दो देशों के बीच में है, वो है India and France. Next one कहाँ पर हुई है, जोधपुर में हुई है। अब इसे ही इंटरलिंक करोगे तो क्वेश्चन क्या बन सकता है कि इंडिया एंड फ्रांस में कौन सी ऐसी दो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है या फिर कोई भी एक्सरसाइज होती है। तो याद रखो गरुड़ा जो है वो भी एक एक्सरसाइज है जो इंडिया एंड फ्रांस की एयरफोर्स में एक एक्सरसाइज होती है, और इनकी मिलिट्री एक्सरसाइज है शक्ति, ठीक है। मित्र शक्ति और शक्ति में कंफ्यूज बहुत ज्यादा हो जाते हैं बच्चों, याद रखना जो मित्र शक्ति है वो है हमारे और बांग्ला सॉरी श्रीलंका के बीच में, और जो शक्ति है ओनली शक्ति एक्सरसाइज जो है वो इंडिया एंड फ्रांस के बीच में है और वो आर्मी एक्सरसाइज है, ठीक है। ये दो बातें क्लियर हो गई। नेक्स्ट वन, सीआरपीएफ एंड डीआरडीओ ने लॉन्च की है बाइक एम्बुलेंस जिसका नाम है रक्षिता। क्या है, रक्षिता। तो आपको ये याद रखना है, रक्षिता है इसका नाम। तो सीआरपीएफ, अब डीआरडीओ का दे, देख लिया हमने कि कौन है, एस्टैब्लिशमेंट डेट वगैरह, सॉरी ईयर वगैरह। अब सीआरपीएफ के जो चीफ है एपी माहेश्वरी जी, इनका नाम आपको याद रखना है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने कौन सी लॉन्च की है बाइक एम्बुलेंस जो अभी उसका नाम क्या है, वो है रक्षिता। तो क्वेश्चन बन सकते हैं कि कौन सी ऐसी दो ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने बाइक एम्बुलेंस जो है लॉन्च की है, तो वो है सीआरपीएफ एंड डीआरडीओ।
नेक्स्ट, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ने जो है state of the art driverless metro car unveiled की है। ये एक्चुअली एमएमआरडी को दे रहे हैं और ये बनी कहाँ पे है? बैंगलोर कॉम्प्लेक्स में बनी है, बैंगलोर में बनी है और यहीं से इन्होंने ये लॉन्च की है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, जब भी आपको क्वेश्चन बनेगा ड्राइवरलेस मेट्रो कार, ठीक है, तो ये किसने लॉन्च की है? हमारे रक्षा मंत्री जी ने लॉन्च की है, राजनाथ सिंह जी ने। और कहाँ से? बैंगलोर से लॉन्च की है। किसे, मतलब कौन सी मेट्रो को देने वाले हैं? तो ये मुंबई मेट्रो को देने वाले हैं, ठीक है। दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं इसके related. Next one is DRDO. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, याद रखो, हर साल मतलब लाइक अभी जो जितने भी एग्जाम होंगे ये 2021 में, वहां पर ये क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। क्या है? डीआरडीओ ने इंडिया की पहली इंडिजिनियसली 9 एम एम मशीन पिस्टल जो है बनाई है, मैन्युफैक्चर की है, डेवलप की है। तो इसका नाम इन्होंने बहुत ही बढ़िया रखा है, इसका नाम रखा है उन्होंने असमी। क्या रखा है? असमी। असमी का मतलब होता है pride, self respect and hard work. Pride, self respect and hard work, तो असमी नाम रखा है, बढ़िया नाम है, तो पूछा जा सकता है। ओके, तो इतना ही था आज के लिए। Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel, share this video, like this video and please keep revising. Thank you.